हेलो फ्रेंद्स वन्स अगें वेलकम बैक टियो ओन यूट्यूब चैनल लर्निंग नीज और आज की क्लास जो हो थोड़ी सी हट के थोड़ी सी अलग है जैसे की डेली हम जो है पैड़ागों की सक्षिन के किशन देख रहते लेकिन आज जो है हम यहाँ पे कुछ अलग देख दे रहे हैं यह एक्जाम और उनको लगता है कि बस हम इसको देख लेंगे और बहुत इसली बन जाएगा गध्याश में क्या रखा है तो मैं आज आपको दिखाने वाली हूँ यहाँ पे गध्याश नहीं दिखाने वाली हूँ कि इसमों बहुत टाइम आपका वेस्ट हो ज जाते हैं कितने जो है content based रहते हैं कितने जो रहते हैं grammar portion से रहते हैं यह हम देखेंगे साथी एक छोटी सी कविदाया जिसको पद्यांश कह सकते हैं उसे हम solve भी करेंगे मतलब कि आपको solve करना है मैं उसमें help करूंगे आपकी ठीक है तो यह दो पार्ट में आज यह चीज हम है सब कुछ निमलिकित में से कौन सा उच प्रात्मे के स्तर पर भाशा सिक्षण का उद्देश नहीं है 5 seconds के अंदर बताएं सही रूप से समझना व्याक्रेट के नियमों को रटना नीची अनुभवों के अधार पर भाशा का स्रेजन से प्रयोग या दूसरों के हो जाता है इस के लिए वह हो जाता है आपका उप्शन नंबर भी व्याकरण के नियमों को रटना यह प्रात्मे किस तर पर वासाज इचल का उदेश नहीं है तो चलिए बढ़ते हैं अब देख लेते हैं तो यह एक छोटा सा गद्यांश है तो गद्यांश था इमीन मैंने यहां पर इंक्लूड नहीं किया है वह उसके क्रिशन जो अराइज होते हैं वह बस आपको जो लोग पस टाइम दे रहें उनको दिखाने के लिए हैं कि आपके गद्याश में कुछ भी जो वर्ट आए हो उनको पिक करके उनका संधी विच्छेद या उनका विलूम शब्द स्टैण इंक पूछे जाती हैं पिर उसके भषय कि संतान को यहां पर श्रैण कितना समझा तो बरेम। ऐसे अगेन वही भावाले आ जाते हैं argent Cant origin या कोई लोगोकर प्राइखी जो कि पूछा जाता है कि स्काम अन्षार्ब्म हमें उसके संदह्धम में देन लेखता में उसके इसमें मैं जाते हैं गद्यांश में ज्यादा कुछ नहीं करना होता है शब्दार्थ टाइप के कुश्ण आ जाते हैं फिर ये भी आपके पैसे से मिल जाएंगे ये फिर एक ग्रामर का जैसे कुश्ण है व्याकरण का जैसे कुरूर शब्द है क्या सर्व नाम क्रिया विशेशन जंग् से हैं दो तीन प्रश्न आपके बन सकते हैं व्याकरण से बाकी व्याकरण से कुश्ण इसमें नहीं आते हैं खैप यो यह भी आपका एक है है एक यह देख लीजिए सर्वनास से उबरा जा सके मैं उबरा का अर्थ तो यारनि कि कोई भीında का अर्थ उठाकर पूछ सकता है आसान होता है तो यह तो थाट चलिए ठीक है अब एक छोड़ा सा पध्याज में यहां पर सॉल्व करेंगे किश्टिन एंसर के फॉर्म में देखेंगे उसको आपको सॉल्व करना है चलिए स्टार्ट करिए यहां पर फटा फट से इल नाइंस को अच्छे से पढ़ लीजिए सदियों की ठंडी बुझी राक सुख बुगावठी मिट्टी सोने का ताज पहन इटलाती है दो राह समय के रत का घरगर नाद सुनो सिंगासन काली करो की जनता आती है जनता हां मिट्टी की अबोध मूरते वई जाड़े पाले की कसक सदार सहने वाली जब अंग अंग में लगे साप हो चूस रहे तब भी न कभी मू दर्द का खोल दर्द कहने वाली हमेशा मैंने बताया है जब आप कभी कोई ऐसे पद्याश पर डालीजी यहाँ पर मैंने पूरा पढ़के बता दिया लेकिन पहले आपको क्या करना है एक नजर अपने किशन पर डाल देना है कि क्या पूछ रहे हैं उसके बाद आपको इसको पढ़ना है कि गद्याश में तो सीधे सीधे स्टोरी के फॉर्म पर लिखा होता है लेकिन जब आप पद्याश सॉल्फ करते हैं तो यहां तो काफी असान सी एक कविता है कई बार टफ भी रहती है इसमें लाइन कुछ है ध्य करेंगे पूरे करेंगे लेकिन हम उसी लाइन को ज्यादा की और संकेत दिया गया है जिसे बोध है जिसे साप काटते हैं जो खेट कलहानों कार खानों में काम करती है या जो रख चलाती है फटा फट से देखे कौन सी जंता अर फोकस किया गया है तो यहाँ पे हमें सीधे यहाँ पर है सिंघासन काली करो की जंता आती है अब यहाँ पर कहीं पर भी आपको ऐसी लाइन नहीं मिलेगी कि जो रच चलाती है जो जहो भी ऑप्शन्स में थे वह सब इसका जो सही एंसर है तो देखिए इसको हम यहां पर पढ़ लेते हैं पहले थोड़ा सा कि exactly यहां पर क्या पूछ रहा है दो राह समय के रतका घर करनाथ सुनों मिट्टी सुने का ताज पहने इटलाती है जो खेत खली हानों कार खानों में काम करती है ऐसी जनता ठीक है मिट्टी सोने का ताज पहने टलाती है यहाँ पे लिखा है मिट्टी सोने का ताज लेकिन इसका सेंस हो जाता है जो खेत होते हैं आपके ठीक है उसमें जब फसले लग जाती है तो वो एक तरह से सोने का ताज पहन लेती है ठीक है ऐसा यहाँ पर सेंस निकाला गया है तो यहाँ पर सही अंसर आपको जाता option numbers कौन सी जनता आती है जिसे साप काटते ही गलत है जिसे बोध है जो रत चलाती है सब कुछ गलत है जो केद कलिहानों कारखानों में काम करती है वो जनता अब देखिए next question इसका भी आप ही को तो सही उत्तर हो जाता है इस प्रशन का यहाँ पर आपका option number है बिल्कुल सभी का सही होगा है just hope कि अब समय बदल रहा है कि समय के रत का घरगन ना सुनों यानि कि समझो इस बात को कि अब time जो है वो change हो रहा है सुगबुगा उठना का अर्थ है अब देखिए यहाँ पर पी सी के सीदिस का अर्थ पूश लिया है राक का जल उठना अफवा फैलना धीरे धीरे कहना या अपने हक के लिए प्रयातने शील रहना तो आपको इस पद्यांस के संदर्व में इसका अर्थ बताना है तो correct answer इस question के हो जाता है आपका option number D अपने हक के लिए प्रयातने शील रहना सिंघासन खाली करू की जनता आती है जैसे हमने उपर अभी यह लाइन अच्छे से देखी है इस पंक्ति का भाव क्या है कि राजा के सिंघासन को खाली करना होगा जनता राजा के सिंघासन हिला देगी सारी जनता अब सिंघासनों पर ही बैठेगी राज तंत्र के विरुत लोग तंत्र का स्वागत तो यहाँ पे से यूत्तर हो जाता है इस प्रश्नी के लिए आपका option number D राज तंत्र के विरुद्ध लोग तंत्र का स्वागत सामाने जनताने अब तक बहुत कश्ट साई है इस भाव को व्यक्त करने वाली पंक्ती है कौन सी जनता हा मिट्टी की अबुद मूरते वही जाड़े पाले की कसक सदार सहने वाली सदियों की ठंडी बुछी राक सुग भुगा उठी मिट्टी सोने का ताज पहन इटलाती है तो यहाँ पे जो से यूत्तर होता है इस प्रश्नी के लिए वो होता है आपको उप्शन नंबर बी की जाड़े पाले की कसक सदा सहने वाली यानि की जनता जो नॉर्मल होती है उसने बहुत कश्ट सहे हैं हमेशा जो भी प्राकृतिक प्रॉब्लम हो चाहिए वो आर्थिक प्रॉब्लम हो वो नॉर्मल जनता सहती है साप किसकी ओर संकेत करता है विशैले सापो की ओर, जमीदारों की ओर, शोशकों की ओर या सूद खोरों की ओर उत्तर सही हो जाता इस प्रशनी के लिए आपका ओप्शन नंबर C शोशकों की ओर साप का मतलब हो गया जो सोशड करते हैं नॉर्मल जो जनता होती है, सामाने जनता होती है, उसका, ये इसका सेंस निकल कर आता है, आज की क्लास थोड़ी अलग थी, और कल से आपको पैड़कोगी की क्लास जो वो कॉंटिनु होंगी, और अगर आपको गद्यांश और पद्यांश भी सॉल्व करना है, वैसे मुझे हमेशा लगाए कि इसकी साथ भूष जरूर नहीं होती है, साश्कृत में होती है, बट इतना हिंदी में एजी होता है थोड़ा, बट अगर चाहिए है तो आप लोग कॉमेंट करिएगा, तो फिर आपको प्रोवाइट कराया जाएगा, वीडियो पसंद आए है तो लाइक कर दीजेगा, शेर कर दीजेगा, सब्सक्राइब भी कर दीजेगा, वीडियो एक वाचिजेगा, बाइगी।